नमस्कार साथ्यों 2019 का यह आखरी सत्र है और यह बहुत महत्वपूर्ण सत्र भी है क्योंकि राजसभा का यह 250 वा सत्र है कि दो सो पचास सत्रों की अपनी कियात्रा का यह बहुती प्रेणक्स बृत्यों के साथ राजसभा का दो सो पचास्वा सत्र प्रारंब हो रहा है उसी प्रकार से इसी सत्र के दर्म्यान 26 तारीक को हमारा संविधान दिवस हैं जबकि हमारे संविधान के सत्तर साल हो रहे हैं कि यह संविधान कि देश की एक्ता अखंडित्ता भारत की विवित्ता भारत के इस संदर्य को अपने में समेटे हुए है और देश के लिए वो एक चालक उर्जा शक्ती है तो समिधान के सत्तर साल अपने आप में इस सदन के माध्यम से देश वाच्वों के लिए भी एक जागरूती का अवसर बन सकता है पिछले दिनों करीब करीब सभी दल के नेताओं से मिलने का मोका मिला है और यह सत्र भी जैसे पिछली बार नई सरकार बनने के बाद सभी दलों के सहीयोग के कारण सभी मान्य सांसदों के सहीयोग के कारण हर किसी की सक्रिय सकारात्पक भुमिका के कारण गत सत्र अभूत पुर्व सिद्धियों से भरा हुआ था और यह मुझे सार्वजनिक रूप से गर्व से कहना चाहिए कि ये सिध्धी सरकार की नहीं होती है ये सिध्धी ट्रेजरी बेंच की नहीं होती है ये सिध्धी पूरे सदन की होती है और सभी सांसद उसके हकदार होते हैं और उसलिए मैं फिर एक बार कि सकारात्मक सक्रिय भूमिका के लिए सभी समस्वदों का आभार व्यक्त करता हूं और आशा करता हूं यह सत्र भी कि देश के विकास की यात्रा को कि देश को गती देने में दुनिया जिस तेजी से आगे बढ़ रही हैं उसके साथ कदम मिलाने का सामर्थ हम अमारी संसत समें भी प्रगट करें हम सभी मुद्दों पर खुल करके चर्चा चाहते हैं उत्तम से उत्तम बहस हो यह आवशक हैं वाद हो विवाद हो समवाद हो हर एक कोई अपने बुद्दी शक्ति का प्रचूर मात्रा में उप्योग करें और सदन की चर्चा को सम्रुद बनाने में योगदान दें और उससे जो अम्रत निकलता है वो देश के उजवल भविश के लिए काम आता है तो इन सभी साउसदों को शुब कामनाई देते हुए आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं अच्छ।